हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार किसान भाई, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। चलिए agriculture nano techniques में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मेरे इस चैनल में आपको आज एक ऐसे विषय पे हम बात करेंगे जिसमें किसानों की है बल्ले बल्ले। बट बल्ले बल्ले किसानों की कैसे हैं, कैसे वो अधिक मुनाफा कमा सकते हैं, आज इसी विषय को लेकर आए हैं। तो फ्रेंड्स, मेरे आज के इस टॉपिक को आप शुरू से अंत तक जरूर देखें और उससे पहले आप छोटा सा एक गाना सुने, उसके बाद में हम आपसे बात करेंगे। और हाँ, एक बात, आपने मेरे इस चैनल को अगर लाइक नहीं किया है, सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आपसे निवेदन है कि आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन को जरूर दबा दें। चलिए, तब तक के लिए छोटा सा एक आप गाना सुनिए, उसके बाद में हम बात करते हैं इस विषय पे कि क्यों इतना महत्वपूर्ण है और आपको कैसे ढेर सारा पैसा मिलेगा। तो चलिए, आपने गाना सुना, कैसा लगा? चलिए छोटा सा एक क्लिपिंग भी दिखाएं। इसके साथ साथ में अगर हम बात करते हैं आज सबसे महत्वपूर्ण विषय कि किसानों की बल्ले बल्ले और कैसे हम इसमें सबसे ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं, वो भी कैश क्रॉप के रूप में। और ऐसा क्यों कह रहे हैं? इसलिए क्योंकि अभी भारत ने जो है गेहूं के निर्यात में प्रतिबंध लगा दिया है। जी हाँ, आज हम बात कर रहे हैं गेहूं के बारे में, वीट के बारे में, क्योंकि अभी रशिया और यूक्रेन के युद्ध के कारण में खाद्यान्न संकट जो है वो उत्पन्न होके आया है। तो ये एक तरीके से कहिए कि हमारे किसान भाइयों के लिए बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है। और इस पे अगर हम काम करते हैं, अगर हम इसमें कल्टीवेशन करते हैं, वीट का कल्टीवेशन करते हैं, गेहूं का कल्टीवेशन करते हैं, मई चल रहा है, मानसून आने वाला है, और अगर हम इसको उत्पादन के तौर पे अगर देखें तो हमारे भविष्य में हमको अधिक मुनाफा और अधिक पैसा मिलने का संभावना बढ़ जाता है। जी हाँ, क्यों कह रहे हैं, इसका हमने आकलन किया है और आकलन करने के बाद में आपके सामने ये प्रस्तुत कर रहे हैं। तो सबसे बड़ी बात यह है कि जो रशिया है वो 26% गेहूं का उत्पादन करता है और रशिया और यूक्रेन के युद्ध के कारण में क्या हुआ है कि अभी जो ये आयात और निर्यात वाली जो प्रक्रिया है वो प्रतिबंधित है और भारत सरकार ने अभी प्रतिबंध लगाया है निर्यात पे। दूसरी बात अगर हम बात करें, जो ब्लैक सी वाला जो रीजन है वो उसमें आवाजाही भी प्रतिबंधित है। उसके साथ साथ में अगर हम बात करें कि जो आपका शिकागो है वहां 6.2% का इसका डिमांड जो है गेहूं का वो बढ़ गया है। इसके अलावा अगर हम बात करें, दूसरी तरफ देखें कि पेरिस में भी गेहूं का जो ग्रोथ जो चाहिए, जो डिमांड चाहिए वो बढ़ गया है। मतलब सीधी सी बात है, हमारे किसान भाइयों के लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि अगर हम इस विषय पे अगर हम ग्रो करें, अगर हम उत्पादन करें, अच्छा लाभ लें तो ले सकते हैं, बिल्कुल ले सकते हैं, चांसेस बना हुआ है हमारे पास में। और इसके साथ साथ में अगर हम बात करें यूक्रेन की जो पोजीशन है, वो इसके उत्पादन में फिफ्थ पोजीशन है और इंडिया का जो है वो एट्थ पोजीशन पे गेहूं उत्पादन करता है। तो ये हमारे लिए एक महत्वपूर्ण विषय है। अगर हम इसमें ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में गेहूं उगाते हैं और हम इसको फसल कटाई करते हैं और उसके बाद में फिर क्या होगा कि निश्चित सी बात है फ्रेंड्स, आपको ढेर सारा कैश ही कैश आपको मिलने वाला है। इसके साथ साथ में एक सबसे बड़ी बात, जो मध्य एशिया रीजन है, खाद्यान्न संकट वहां उत्पन्न हुआ है। जैसे के लिए आपका अफगानिस्तान, पाकिस्तान, ये जो रीजन है, यहाँ पे ब्राजील रीजन है, यहाँ पे इन सब जगह इसका जो डिमांड है वो काफ़ी बढ़ गया है। खाद्य का संकट आने के कारण में जो हमारे सीरियल्स हैं इनका डिमांड बढ़ा है। तो आपके लिए बेनिफिट ये है कि अगर अभी से मई के बाद, मई 2022 का ये समय चल रहा है और इसके बाद में अगर आप इसका कल्टीवेशन करते हैं तो नो डाउट आशा है कि आपको ढेर सारा फायदा मिलेगा ही। तो चलिए फ्रेंड्स, यही आपके सामने आज डिस्कस करना था, आपको बताना था। तो मेरे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, agriculture nano techniques भूलिएगा नहीं। और आज का विषय कैसा लगा जरूर बताइए। और इसके साथ साथ में मेरे इस चैनल में मैं अलग अलग टॉपिक्स बनाता हूँ और मेरे इन टॉपिक्स को आप देखिए, हो सकता है आपके लिए कुछ बेनिफिट्स हो, बट आपके लिए हमेशा कुछ अच्छे अच्छे वीडियोस जरूर बना के लाएंगे जिससे आपको फ़ायदा ही फ़ायदा हो। और हमारे इस चैनल के साथ जुड़े रहिए क्योंकि इसमें किसी भी प्रकार का पैसा लगना नहीं है, ये सिर्फ आपकी और हमारी ट्यूनिंग की बात है। तो आपको फ़ायदा होना चाहिए, हमारा मोटो यही है। और आपके लिए अच्छे अच्छे टॉपिक्स लेकर आएंगे ताकि आप ढेर सारा पैसा कमा सके। चलिए मेरे इस चैनल पे बने रहिएगा। Thank you very much.